StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, देश के डिफेंस मिनिस्टर rajnath singh जी ने आज Indian Army को कई ऐसे इक्विपमेंट दिया है, डिफेंस इक्विपमेंट जो कि मेड इन इंडिया है। और इसमें सबसे खास बात यह है that is F-INSAS। इसका मतलब होता है future infantry soldier as a system. ये आप देख सकते हो f-INSAS अब made in India defence system handed over to Indian Army by rajnath singh. तो इसको डिटेल में समझेंगे यहाँ पर हुआ क्या क्या है और ये f-INSAS है क्या एग्जैक्टली, इसको फ्यूचर इन्फेंट्री सोल्जर क्यों बोला जा रहा है, इससे क्या ताकत मिलेगी हमारी आर्मी को, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सारी Prelims और मेंस की पूरी तैयारी हमारे द्वारा कराई जाती है। जो नया Batch है वो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त से स्टार्ट हो रहा है। हर रोज सुबह आठ बजे क्लास होगी और सोच के देखिए हम इसमें बहुत सारे फीचर्स देंगे सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़ में। यहाँ पर कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव हमारे ऐप और वेबसाइट पे जाकर, और ये कोर्स आपको इतने सस्ते दाम पर मिल जाएगा। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर nine hundred plus hours of live teaching मिलता है। इसके अलावा Prelims के लिए specifically MCQ based learning, daily current affairs, test series, एक क्रैश कोर्स भी लाया जाएगा और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके मेंस exam के लिए कराया जाएगा। साथ ही साथ आपको एक मेंटर दिया जाएगा, कभी भी कोई भी प्रॉब्लम है आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं। और इसका पूरा स्केड्यूल पहले ही दे दिया गया है, ये आप यहां पर देख पाओगे। तो लिमिटेड सीट्स होती हैं, जल्दी इसके अंदर Enrol कराइए ताकि आपकी सीट्स ब्लॉक हो जाए और आप अपनी UPSC की प्रिपरेशन कर सकें। इसके अलावा जो ऑप्शनल की तैयारी है पॉलिटिकल साइंस और ज्योग्राफी, वो भी स्टार्ट हो चुका है। ज्योग्राफी आज से ही स्टार्ट हुआ है, जल्दी Enrol कराइए इसके अंदर ताकि यहां पर आपका ऑप्शनल भी बेहतर हो सके। Use the code Ankit live यहां पर भी, ताकि मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, कल आपको पता होगा पचहत्तर साल जब देश का आजाद हुए तो आपको पता है इक्कीस गन सैल्यूट दिया जाता है इंडिपेंडेंस डे सेरेमनी पर। पहली बार ऐसा हुआ था कि मेड इन इंडिया जो हविट्जर गन है ए टी ए जी एस, ये पार्ट हुआ था। क्योंकि अभी तक होता क्या था कि हर इंडिपेंडेंस डे पर जो ब्रिटिश मेड जो हॉविट्जर गन होता है उसका इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन पहली बार मेड इन इंडिया गन का इस्तेमाल किया गया। और उसके बाद आज जो है डिफेंस मिनिस्टर rajnath singh जी ने कई नए इक्विपमेंट्स दिए हैं, जैसे कि निपुण माइंस हो गया, लैंडिंग क्राफ्ट असॉल्ट हो गया, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे f-INSAS सिस्टम के बारे में जो कि Indian Army को दिया गया है। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसका मतलब क्या होता है। What is f-INSAS? इसका फुल फॉर्म है future infantry soldier as a system. मतलब कि हमारी जो इन्फेंट्री सोल्जर होती है, जो सैनिक होते हैं, उनके पास मॉडर्न तरीके के, फ्यूचर तरीके के जो इक्विपमेंट्स हैं वो उनके पास होनी चाहिए, ताकि अगर कोई भी जंग हो, कोई भी लड़ाई हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसको आसानी से वो कर सकें। और इसके लिए जो मॉडर्नाइजेशन है इन्फेंट्री का, वो पूरा प्रोग्राम अगर हम देखें उसी को बोला जाता है f-INSAS, जिसके माध्यम से सोल्जर की ऑपरेशनल कैपेबिलिटी को बढ़ाने की कोशिश की जाती है। इसके तहत आप सिंपल सरल शब्दों में अगर आप समझिए तो मतलब यह है कि यहाँ पर जो लाइट वेट सिस्टम होता है वो देना। मान लो जो सोल्जर है उसको बहुत लंबी दूरी तय करनी है, लंबे समय तक खड़े रहना है, तो बहुत हैवी इक्विपमेंट होगा तो प्रॉब्लम्स होंगी। तो रादर देन that यहाँ पर लाइट वेट जो इक्विपमेंट्स हैं वो उसको दिया जाए, all weather all terrain system दिया जाए, कॉस्ट इफेक्टिव हो, मतलब कि कहीं बहुत ज़्यादा महंगा ना पड़ जाए और उसकी वजह से इकोनॉमी के ऊपर प्रेशर हो, और साथ ही साथ लो मेंटेनेंस भी होना चाहिए। तो यहां पर अगर आप देखोगे rajnath singh जी ये इस सैनिक के साथ खड़े हैं, सोल्जर के साथ, और इसके पास पूरे बॉडी में ये जो पूरा सिस्टम लगा हुआ है उसी को एक प्रकार से आप कह सकते हैं future infantry soldier as a system. अब इसके अंदर है क्या क्या, देखो इसमें बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन इसमें जो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पर आप देख रहे होगे वो है आपका A K two zero three assault rifle. ध्यान रखिएगा ये रशियन ओरिजिन गैस ऑपरेटेड, इसके अंदर मैगजीन लगता है, फायर असॉल्ट राइफल है, लेकिन अब ये अमेठी में बनाया जाता है, यूपी के अमेठी में बनाया जाता है रशिया इंडिया जॉइंट वेंचर के तहत, और इसकी रेंज बेसिकली 300 किलोमीटर बत-, 300 मीटर बताई जाती है। और सबसे खास बात यह है कि काफ़ी लाइट है। पहले जो चीज़ें इस्तेमाल की जाती थी, कई कंप्लेंट्स आती थी कि कई बार ये वर्क नहीं करता है, लेकिन अब ये जो ए के टू जीरो थ्री है जो कि अमेठी में बनाया जा रहा है, ये काफ़ी मॉडर्न तरीके का राइफल है जिसके माध्यम से अच्छे से हमारे जो सोल्जर्स हैं वो किसी भी चुनौती को निपट सकते हैं। इसके अलावा सोल्जर्स के पास अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बैलिस्टिक हेलमेट देखने को मिलेगा, ये हेलमेट आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा बैलिस्टिक गॉगल्स हैं और बुलेट प्रूफ जैकेट हैं। इसकी वजह से होगा क्या कि यहाँ पर अगर कोई भी नाइन एम एम बुलेट अगर लगता है उनको तो वो प्रोटेक्टेड रहेंगे इस बुलेट प्रूफ जैकेट की वजह से और हेलमेट की वजह से। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जो राइफल मैंने अभी आपको दिखाया है, ये जो राइफल आप देख रहे हो, यहां पर बताया जा रहा है कि it is mounted with holographic sight for fast and accurate, मतलब कि 200 मीटर तक के रेंज में काफी अच्छे से ये जो इक्विपमेंट आप देख रहे हो ना राइफल के ऊपर लगा हुआ है, ये वाला जो इक्विपमेंट है, तो नाइट विजन के कैमरे के तौर पर भी काम करेगा। 200 मीटर तक अच्छे से एनिमी को हम टारगेट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर इक्विपमेंट की वजह से। इसके अलावा यहाँ पर जो हेलमेट मैंने आपको बताया, इस पर भी नाइट विजन डिवाइस, अ, जो है लगा हुआ है। लो लाइट कंडीशन के समय में भी ये जो है काफ़ी अच्छा वर्क करेगा। और ओवरऑल आप यूं समझिए कि यहाँ पर जो पूरा सिस्टम है, ये जो आप देख रहे हो, इसमें hands free secured advanced communication भी है। मतलब कि आपने देखा होगा जब पूरी सेना की टुकड़ी जाती है किसी भी मिशन पर तो उनको आपस में लगातार यहाँ पर कोऑर्डिनेट करना होता है, बातचीत करनी होती है। तो हैंड्स फ्री वो अच्छे से कम्युनिकेट कर सकेंगे, सिक्योर्ड मैनर में कम्युनिकेट कर सकेंगे ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यही है दोस्तों इंसास, ये जो पूरा मॉडल है। क्वेश्चन ये है कि ये जो पूरा बनाया गया है वो कौन से, क्या किसी दूसरे देश को हमने स्टडी करके बनाया है, किस मॉडल पर बेस्ड है। देखो इसको कंसीव बेसिकली किया गया था इन द ईयर 2000 के बाद से जो है इसके ऊपर लगातार चर्चा हो रही थी। तो F-INSAS ये जो है it is one among many soldier modernisation programme across the world. पूरे विश्व के अंदर इस तरह के कई प्रोग्राम चलाए जाते हैं, जैसे कि यूएस के अंदर लैंड वॉरियर कहा जाता है, यूके के अंदर फिस्ट, इसका मतलब है फ्यूचर इंटीग्रेटेड सोल्जर टेक्नोलॉजी। तो अकॉर्डिंग टू एस्टिमेट बताया जाता है कि पूरे विश्व में 20 आर्मीज ऐसी हैं जो कि इस तरह का प्रोग्राम चला रही हैं, और जाहिर सी बात है कि भारत भी इसको लाने की कोशिश कर रहा था, अब जाकर हम फाइनली सफल हो गए हैं। यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहा है डीआरडीओ का। डीआरडीओ ने यहाँ पर ये पूरा जो टारगेट रखा है, बेसिकली जो आर्मी की इन्फेंट्री सोल्जर होती है उसको कैसे पहले हम मॉडर्नाइज करें, वो यहाँ पर करने की कोशिश की गई है। और साथ ही साथ यहाँ पर डीआरडीओ के साइंटिस्ट ने यह भी बताया कि हमने बाकी देशों का स्टडी किया है, जैसे यूएस, फ्रांस, जर्मनी, इसराइल के अंदर किस तरह से ये पूरा प्रोग्राम चलता है मॉडर्नाइजेशन का, उसको हमने स्टडी करके फाइनली इंडिया में इंप्लीमेंट किया है। और जो क्वालिटी रिक्वायरमेंट्स हैं वो यहाँ पर Indian Army ने खुद सेट किया था। Indian Army ने खुद बताया था कि हमें ये ये चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, ये आप हमें प्रोवाइड करिए। फाइनली ये अब हमारे पास आ चुका है, जो कि काफ़ी मददगार साबित होगा हमारे जवानों के लिए। अब मैं आता हूं दूसरा जो एक इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट जो मैंने आपको बताया, नुपुन माइंस के बारे में। माइंस क्या होता है? बेसिकली एक, एक प्रकार का एक्सप्लोसिव डिवाइस होता है जो कि ग्राउंड पर लगाया जाता है। आपने देखा होगा छोटे-छोटे होते हैं, स्मॉल साइज होते हैं और बहुत सारे यहाँ पर जमीन पर लगा दिए जाते हैं। इससे होता क्या है कि मान लो कोई भी एनिमी जो है वो अगर सामने से आ रहा है, पहले से यहाँ पर माइंस बिछा होगा, तो अगर उसका, उसका वेट इस माइन पर जाता है तो वहां पर एक्सप्लोजन होता है। टैंक अगर आ रहा है, अगर वो उसके ऊपर चढ़ गया तो एक्सप्लोजन हो जाएगा। तो ये माइंस होता है। तो माइंस जैसी चीज़ों पर भी क्या हमें डॉलर खर्च करने की आवश्यकता है? नहीं, यहाँ पर हम भारत में ही उसको बना सकते हैं। तो ये जो नुपुन माइंस है ये indigenously डिजाइन और डेवलप्ड है, एंटी पर्सनल माइन है। एंड इसका मेन काम यही है कि एक फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस के तौर पर काम करेगा। हमारी एनिमी इन्फेंट्री जो है, जो भी इन्फिल्ट्रेटर्स होंगे उनके खिलाफ जो है ये काफ़ी अच्छा कदम हो सकता है। इसके अलावा यहाँ पर इसको बनाया गया है, डेवलप किया गया है with the effort of armament research and development establishment जो कि पुणे में है, और जो इंडियन इंडस्ट्री है उन सब ने मिलकर इसका निर्माण किया है। तो ये नुपुन माइंस है। और एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जब मैं ये पढ़ रहा था बड़ा ही अच्छा लगा, that is landing craft assault. Basically एक प्रकार का बोट है, अभी प्रेजेंट में लद्दाख के अंदर जो पैंगोंग लेक है, पैंगोंग सो, वहां पर इसको लिया गया है। एक्चुअली क्या है, आपने देखा होगा पैंगोंग लेक में काफ़ी ज़्यादा स्कर्मिश देखने को मिला था भारत और चाइना के बीच में, और ये पीछे अगर आपने थोड़ा सा भी ज्योग्राफी देखा होगा या फिर लद्दाख गए होगे तो ये आपको याद आया होगा। पीछे ये इस तरह के पहाड़ हैं और ये पैंगोंग लेक है। तो पहले क्या था कि हमारे पास छोटे छोटे बोट हैं, अभी भी हैं वहाँ पर, जो कि यूज़ किया जाता है पेट्रोलिंग के लिए, तो उसके अंदर बहुत सारे जवान फिट नहीं हो पाते, उतना ज़्यादा वो एक्टिव भी नहीं है। लेकिन ये जो आप यहाँ पर देख रहे हो ना, ये वाला यहाँ पर नीचे अगर आप देखोगे, ये इसी को कहा गया है लैंडिंग क्राफ्ट असॉल्ट। एक प्रकार का बोट है जो कि काफी अच्छे से ऑपरेट कर सकेगा पूरे पैंगोंग सो के अंदर, और बाकी जगह भी हम लगा सकते हैं, कहीं पर भी जो वाटर बॉडीज हैं वहां पर इसको डिप्लॉय किया जा सकता है। लेकिन क्योंकि लद्दाख में बहुत सारे चैलेंजेस हैं इसीलिए वहां पर इसको किया गया। बताया ये भी जा रहा है कि it can carry 35 combat troops. सोच के देखिए, अभी प्रेजेंट में मैक्सिमम 10 या 12 तक ही एक बोट में ले जा सकते हैं ट्रूप्स को, लेकिन यहां पर 35 ट्रूप्स एक साथ जा सकेंगे और बहुत जल्द कहीं पर भी शॉर्ट टाइम में पहुंच सकेंगे। तो ये तीन इंपॉर्टेंट चीजें थी और जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट F-INSAS, I hope कि आपको सबको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले यहां पर आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट question, what is Bharat? News में चल रहा था भारत जो है, क्या बता सकते हो Indian Army के कॉन्टेक्स्ट से रिलेटेड भारत एग्जैक्टली इन चार में से क्या है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज है वो यहाँ पर स्टोरीज में डाल दिया करता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की जो तैयारी है दोस्तों वो काफ़ी आसानी से आप कर सकते हो कम दाम पर। सबसे मेन चीज़ है सिर्फ 19,000 में आप ये पूरा कोर्स ले सकेंगे by using the code Ankit live. I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।